जब परमेश्वर ने चुना तो हम अंधकार में थे, हमारा कोई अस्तित्व नहीं था, हम मरे हुए थे। इफिसियों दो का दस वचन कहता है कि हम मरे हुए की मरे हुए थे, आपके पास कोई आशा नहीं थी कि यीशु का हम क्या करेंगे, कहाँ जीवन है, कहाँ ज्योति है, कौन है जो हमको संभालेगा, कौन है जो हमें आगे लेके जाएगा, कौन है जो हमें सुख और आनंद और शांति देगा। Praise the Lord. हम मरे हुए थे, लेकिन यीशु ने हमें जिंदा किया, हमें आशीष दिया। Praise the Lord. पढ़िए बेटा क्या लिखा है, क्योंकि हम उसके बनाए हुए हैं और मसीह यीशु में हम उन भले कामों के लिए। दूसरे का पहला, इफिसियों दूसरे का पहला, हालेलुया, दूसरे का पहला, इफिसियन दो का पहला, पढ़ो बेटा।
उसने तुम्हें भी जिलाया जो अपने अपराधों और पापों के कारण मरे हुए थे।
हाँ, उसने तुम्हें भी जिलाया जो आप अपने पापों और अपराधों के कारण मरे हुए थे। कोई अस्तित्व नहीं था आपका ब्रदर, कोई आशा नहीं थी आपके पास, आप कहां जाएंगे कुछ पता नहीं था, कोई आशा नहीं था हमारे पास, हम आशाहीन थे, हम दिशाहीन थे, कुछ नहीं था हमारे पास, हम डर के जिंदगी जी रहे थे, मौत के साए में हम डरते थे, रोज एक डर हमारे सामने आता था और शैतान हमें डराता था रोज, और आज भी डराता है। इसलिए डर के साए में हम जीते थे। परमेश्वर ने हमको चुना और अपना बनाया। अगर Bible पढ़ेंगे तो आप जानेंगे कि मिस्र से जब इजरायलियों को लेकर आया, उसने मूसा से क्या कहा कि मेरे बच्चों को, मेरी प्रजा को लेकर आओ, ताकि मैं, मैं चाहता हूं वो मेरी उपासना करें, मैं उनको दासत्व से निकालना चाहता हूं। Praise the Lord. गुलामी की जिंदगी से निकालना चाहता हूं। Praise the Lord, hallelujah. लाल समुद्र दो भागों में करने के बाद जब इजरायली उस जंगल में आए, आजादी की सांस ली, और इजरायलियों ने देखा कि लाल समुद्र में ही परमेश्वर ने फिरौन और उसकी सेना को, उन अधिकारियों को नाश कर दिया जो इजरायलियों पर हुकूमत करते थे। लॉर्ड। और Bible कहती है कि इजरायलियों ने उनके लाशों को देखा। यही तो कहा था परमेश्वर ने, परमेश्वर ने यही कहा था ना कि मैं आपको आजाद करना चाहता हूं, मैं गुलामी की जिंदगी से आपको आजाद करना चाहता हूं। Praise the Lord. आजाद हो गए थे वो। जब मिस्र से निकले, लाल समुद्र से बाहर आए, आजाद हो गए थे। हालेलुया। वो जो दुश्मन थे वो मर चुका था, लेकिन परमेश्वर ने उनको नहीं छोड़ा, क्योंकि परमेश्वर उनको सिर्फ आजाद करना नहीं चाहता था, परमेश्वर उन्हें बसाना चाहता था। Praise the Lord. परमेश्वर का मकसद आजाद करना नहीं है, बसाना है। उसने हमें जो जीवन दिया है, पापों शापों से उसे मुक्त कर दिया, हमें मुक्त कर दिया है, उसने एक नया जीवन दिया है। यही उसका मकसद नहीं है। वो चाहता है कि इस नए जीवन के साथ हम जिंदगी जीना सीखें।
इस नए जीवन के साथ जो परमेश्वर ने हमें दिया है बहुमूल्य जीवन, उस नए जीवन के संग हम जिंदगी को जीना सीखें। वो पुराना मनुष्यत्व जो हमारे अंदर से निकल गया है, वो पाप, वो श्राप जो हमसे निकल गया है, वो पाप और श्राप जो हम में नहीं है, तो हम में क्या है? वो नई ज्योति, वो नया जीवन। हमें सिर्फ उस ज्योति और जीवन को पाना ही नहीं है, हमें उसके संग जीना है। ये इच्छा है परमेश्वर की। इसलिए परमेश्वर ने हमें अधिकार दिए, इसलिए परमेश्वर ने हमें वरदान दिए, हमें सामर्थ्य दिया, हमें शक्तियां दी। हमसे बोला कि तुम पहचानो तुम कौन हो, तुम एक मंदिर हो, तुम्हें पवित्र आत्मा वास करता है। हालेलुया। तुम जानो कि तुम कौन हो। हालेलुया। यहां पर आज मैं जो शुरू करना चाहता हूं वचन को, एक राजा बालाक था जो मोआब का राजा था। आपको मैं आज बताना चाहता हूं कि वरदानों की कितनी कीमत है जो आपको परमेश्वर ने दिए हैं। राजा बालाक जो मोआब का राजा था, उसने देखा कि इजरायलियों ने अमोरियों का नाश किया, खत्म किया, हुकूमत की, वो डर गया। उसके पास सेना थी। उसने देखा कि इजरायली एमोरियों को मारकर उसके सामने छावनी डाल के बैठे हुए हैं। गिनती बाईस, गिनती बाईस, दो तीन पांच छह। हालेलुया। उसने देखा कि इजरायली छावनी डालकर उसकी, उसकी जो मोआब की जो रेखा थी, मोआब का जो, अ, सीमा थी, उसके बाहर बैठे हुए हैं। उसके पास सेना थी, उसके पास दौलत थी, उसके पास हाथी थे, उसके पास तोपें थी, लेकिन वो डर गया। Praise the Lord. उसे एहसास हुआ, उसे याद आया कि यहां पर एक बिलाम नाम का नबी है जिसको परमेश्वर ने चुना है। वो बिलाम जिसको परमेश्वर ने अधिकार दिया है कि जिसको तू आशीष देगा उसको मैं आशीष दूंगा, और जिसको तू श्राप देगा उसको मैं श्राप दूंगा। Praise the Lord. Hallelujah. पढ़िए बेटा,
सिप्पोर के पुत्र
बढ़ो बेटा, आवाज बेटे बढ़ाओ।
सिप्पोर के पुत्र बालाक ने देखा कि इज़राइल ने एमोरियों से क्या क्या किया है।
हाँ, आमीन। वो देख रहा था, उस युद्ध को देख रहा था, वो सुन रहा था कि कैसे अमोरी जो थे वो हार रहे थे और इजरायली जीत रहे थे। आगे,
इसलिए मोआब यह जानकर कि इज़राइली बहुत है, उन लोगों से अत्यंत डर गया, यहाँ तक कि मोआब इज़राइलियों के कारण अत्यंत व्याकुल हुआ।
हाँ हाँ, Praise the Lord. एक राजा व्याकुल हो रहा है, उसके पास सेना है, ताकत है, वो राजा व्याकुल हो रहा है। पांचवा,
और इसने पतोर नगर को, जो महानद के तट पर बोर के पुत्र बिलाम के जाति भाइयों की भूमि थी, वहां बिलाम के पास दूत भेजे कि वे यह कहकर उसे बुला लाए, सुन, एक दल मिस्र से निकल आया है और भूमि उनसे ढक गई है और अब वे मेरे सामने ही आकर बस गए हैं।
हाँ। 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 Praise the Lord. क्या बोल रहा है वो बिलाम को? एक दल आ गया है, वो इजरायलियों का नाम नहीं ले रहा है। आमीन। शैतान आपको झूठ का पुलिंदा पहनाता है। यहां पर बिलाम को आजमाइश में ला रहा है वो वो इजरायलियों का नाम नहीं ले रहा है। किसने उसकी छावनी को रोका था? इजरायलीज ने। लेकिन वो इजरायलीज का नाम नहीं ले रहा है। वो कह रहा है मिस्र से एक जाति आई है, वो लोग आए हुए हैं। हालेलुया। वो ये नहीं बता रहा है कि वो जाति जिसको परमेश्वर ने बचाया है, वो या, वो यहां परमेश्वर की महिमा नहीं कर रहा है, पर वो, वो यहां परमेश्वर की प्रशंसा नहीं कर रहा है, उसकी दुहाई नहीं दे रहा है। वो वो बता रहा है कि मिस्र से एक जाति आई हुई है और वो यहां छावनी डाल के बैठी है। छठा,
इसलिए आ और, और उन लोगों को मेरे निमित्त शाप दे,
इसलिए आ, हाँ, उन लोगों को मेरे लिए श्राप दे। आगे,
क्योंकि वे मुझसे अधिक बलवंत हैं।
हाँ।
तब अस, तब संभव है कि हम उन पर जयवंत हो और हम सब इनको अपने देश को मारकर निकाल दे, क्योंकि यह मैं जानता हूँ कि जिसको तू आशीर्वाद देता है वह धन्य होता है और जिसको तू शाप देता है वह श्रापित होता है।
हाँ, आगे, हम्म, Praise the Lord. Hello, आप समझ रहे हैं? एक राजा जिसके पास धन था, एक राजा जिसके पास सेना है, एक राजा जिसके पास घोड़े हैं, जिसके पास हथियार है, जिसके पास तोपें हैं, जिसके पास सैनिक हैं, उसके पास पावर है, लेकिन वो किसके मातहत है? एक वरदान के। परमेश्वर के दिए हुए वरदान के सामने एक राजा झुका हुआ है। Praise the Lord. वो कह रहा है मेरे पास सेना है, मेरे पास ताकत है, मेरे पास सब कुछ है, लेकिन बिलाम आ, क्योंकि तेरे पास वरदान है, तेरे पास वरदान है। Praise the Lord. मैं आपको क्या बताना चाहता हूं? मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपके पास जो वरदान है उसकी शक्ति क्या है, आपके पास जो वरदान है उसकी कीमत क्या है। आपको जो परमेश्वर ने वरदान दिया है, शैतान उसकी कीमत को जानता है। शैतान जानता है कि आपके पास कौन सा वरदान है। शैतान जानता था कि बिलाम के पास क्या है। जिसको वो बोलेगा आशीष देगा उसको आशीष मिलेगी, जिसको वो श्राप देगा उसको श्राप मिलेगा। हालेलुया। उसकी ताकत उसके सामने कुछ भी नहीं थी।
आमीन। यही तो परमेश्वर बताना चाहता मेरे भाई कि तुम कौन हो। तुम्हें मैंने वरदानों से भरा हुआ है, तुम्हें मैंने आशीषों से भरा हुआ है। Praise the Lord. बिलाम लालच में आ गया। एक बार उसने मना किया, जब दूसरी बार उसने और लोगों को भेजा अपने अधिकारियों को, और उसने कहा कि मैं सोने चांदी से तुझे भर दूंगा, सोना दे दूंगा, चांदी दे दूंगा, पैसा दे दूंगा, तू आ, सिर्फ शराब दे। Praise the Lord. बिलाम लालच में आया और जब वो रास्ते पे जा रहा था तो गधी के ऊपर बैठा हुआ था, गधी पे जा रहा था, और गधी ने क्या देखा कि सामने स्वर्गदूत हाथ में तलवार लिए हुए। हालेलुया। परमेश्वर ने गधी की आंखों को खोल दिया। गधी ने देखा कि सामने एक स्वर्गदूत है जिसके हाथों में नंगी तलवार है। वो डर गई और गधी बिलाम को गिराकर जंगल में भाग गई। बिलाम उसे लेकर आया। Praise the Lord. और उसे मारा उसने कि तू क्यों भाग रही है मुझे गिराकर। फिर वो बैठा, फिर वो आगे चले तो देखा उसने फिर वो स्वर्गदूत है नंगी तलवार लिए हुए है। फिर गधी भाग गई। फिर बिलाम ने उसे लाया, उसे मारा। इस बार एक संकरे रास्ते से वो जा रहे थे। Praise the Lord. इधर दीवार, इधर दीवार, छोटा सा रास्ता था। और गधी ने देखा कि सामने स्वर्गदूत खड़ा हुआ नंगी तलवार लेकर। अब वो कहीं भाग नहीं सकती थी तो वो दीवार की तरफ सिट गई। जब वो सिटी तो बिलाम का जो पैर था वो दीवार और गधी के बीच में आ गया। वो चिल्लाया, वो गिर गया और वो मारने लगा। परमेश्वर ने गधी को जबान दे दी। Praise the Lord. गधी बोली मुझे क्यों मार रहे हो? गधी बोली मुझे क्यों मार रहे हो? उसने कहा मार रहा हूं, तू मेरी बेइज्जती करा रही है, तू मेरा ठट्टा उड़ा रही है, तू गधी है जिस पर मैं चढ़ता हूं, तू मेरी सवारी है और तू मुझे गिरा रही है। गधी ने कहा कि हे मालिक, मैंने पूरा जीवन तक तेरी सेवा की है, तू मुझे क्यों मार रहा है? देख उधर कौन खड़ा हुआ है। हालेलुया। तू नहीं देख रहा जो मैं देख रही हूं। तब परमेश्वर ने बिलाम की आंखें खोली और सामने स्वर्गदूत को देखा। Praise the Lord. और स्वर्गदूत के सामने जैसे उसने देखा, स्वर्गदूत के सामने बिलाम नतमस्तक हो गया, मुंह के बल गिर गया। स्वर्गदूत ने कहा तेरे मन में बुराई है, तुझे परमेश्वर ने वरदान दिया है, तू उस वरदान का गलत इस्तेमाल करना चाहता है चंद पैसों के लिए, चंद रुपयों के लिए।
Praise the Lord. शैतान का क्या तरीका है? शैतान जानता है कि आपके पास अधिकार है, शैतान जानता है कि आपके पास सामर्थ्य है, शैतान जानता है कि आप परमेश्वर के चुने हुए हैं, शैतान जानता है कि पवित्र आत्मा का आशीष आपके अंदर है, शैतान जानता है, इसलिए वो आपको आजमाइश में लेकर आता है, इसलिए वो आपके विश्वास को कमजोर करता है, इसलिए वो आप उ-, आपको उस रास्ते पर लेकर आता है जब आप आजमाइश में होते हैं, जब आप परीक्षा में होते हैं, जब आप परमेश्वर को समझ नहीं पाते हैं, और उस वक्त आप परमेश्वर की निंदा करते हैं। जब आप परमेश्वर की निंदा करते हैं, ये वो घड़ी है जब शैतान हंसता है, क्योंकि जैसे ही आप परमेश्वर की निंदा करते हैं, आप उन आशीषों को खो देते हैं, आप अपनी आशीषों को खो देते हैं। हालेलुया। आप नहीं जानते, आप अपनी आजमाइशों, आप अपनी तकलीफों से, मुसीबतों से लड़ रहे हैं। Praise the Lord. होता क्या है? होता क्या है? आप किसी काबिल नहीं है, लेकिन आप समझते मैं काबिल हूं। आप मेहनत करना नहीं चाहते, लेकिन आप फल चाहते हैं। आप परमेश्वर की आज्ञाओं पर चलना नहीं चाहते, लेकिन आशीष चाहते हैं। Praise the Lord. और जब आपको आशीष नहीं मिलती है, जब आपको फल नहीं मिलता है, तो आप ये नहीं कहते हैं कि मुझ में कमी थी, आप ये नहीं कहते कि मैं आज्ञा पे नहीं चला, आप ये नहीं कहते कि मुझ में ही कमी थी, मैंने मेहनत नहीं की। आप परमेश्वर पर दोष लगाते हैं। अरे परमेश्वर, तूने मेरे लिए क्या किया है? मैं चर्च जा रहा हूं, मैं, मैं आपका Bible पढ़ रहा हूं, दशांश देता हूं, लेकिन मेरे जीवन में क्यों आशीष नहीं है? क्योंकि मेरे भाई, आप परमेश्वर की तरह नहीं चल रहे हैं, आप उसकी आज्ञाओं पर नहीं चल रहे हैं। वो वरदान जो आपका है, वो वरदान जो आपको आशीष देना चाहता है, वो वरदान जो आपको जीवन देना चाहता है, वो परमेश्वर जो आपको अद्भुत सुख देना चाहता है, वो परमेश्वर जब आप निंदा करते हैं, जब आप बुराई करते हैं, उसका आशीष आपसे दूर हो जाता है। Praise the Lord. आप नहीं जानते, नीति वचन अठारह का इक्कीस, आप नहीं जानते कि आपकी जबान में मृत्यु और जीवन दोनों हैं। आपकी जबान पर, आपकी जीभ पर मृत्यु और जीवन दोनों हैं। Bible कहती है जो जिसका, जो उसका जैसा इस्तेमाल करना चाहता है वैसा फल पाता है। पढ़िए बेटा, नीति वचन अठारह का इक्कीस।
जीभ के वश में मृत्यु और जीवन दोनों होते हैं, और जो उसे काम में लाना जानता है वह उसका फल भोगेगा।
हाँ। हाँ, हाँ, जो उसका, जो उसको काम में लाना जानता है उसका फल कौन भोगेगा? आपकी जीभ में वरदान है, आपकी जीभ में शक्ति है, लेकिन आप उसका फल नहीं भोग रहे क्योंकि आप उसका सही इस्तेमाल नहीं कर रहे।
Praise the Lord. आप उसका सही इस्तेमाल नहीं कर रहे। अगर आप अपनी जीभ का सही इस्तेमाल करेंगे तो Bible कहती है आपके मुंह से जो शब्द निकलता है वो काम करता है। परमेश्वर ने आपको इतनी आशीष दी है। यशायाह पचपन का ग्यारह, यशायाह पचपन का ग्यारह क्या कहता है सुनिए। आपकी जीभ में मृत्यु और जीवन दोनों हैं, जो फल कौन पाता है? जो उसको काम में लाना जानता है। Praise the Lord. अब देखो यहां पर क्या है, दसवां पढ़ो, दस से पढ़ो,
जिस प्रकार से वर्षा और हिम आकाश से गिरते हैं और वहाँ यो ही लौट नहीं जाते, वरन भूमि पर पड़कर उपज उपजाते हैं, जिससे बोने वाले को बीज और खाने वाले को रोटी मिलती है।
दसवां। हाँ हाँ हाँ, Praise the Lord, hallelujah. आपको रोटी कैसे मिलती है? आपको बीज कैसे मिलता है? जो वर्षा आकाश से गिरती है, जो हिम आकाश से गिरता है, वो जब गिरता है तो वो अपना काम पूरा करके जाता है। उसी तरीके से ग्यारहवां क्या कहता है कि मेरे मुंह से जो शब्द निकलता है, पढ़िए बेटा।
उसी प्रकार से मेरा वचन भी होगा, जो मेरे मुख से निकलता है वह व्यर्थ ढहकर मेरे पास न लौटेगा, परंतु जो मेरी इच्छा है उसे वह पूरा करेगा।
हाँ हाँ, प्रेज the Lord.
और
जो वचन मेरे मुख से निकला है वो अपना काम करेगा। हेलो, वो वचन अपना काम करेगा। इसीलिए हम अंगीकार करते हैं। इसीलिए Bible कहती है, पौलुस कहता है दूसरा कुरिन्थियन दस का तीन चार पांच, जो हम, हम आपको शपथ लेते हैं उसको ध्यान से समझिए। दूसरा कुरिन्थियन दस तीन चार पांच, प्रेज the Lord. जो वचन परमेश्वर के मुख से निकलता है वो अपना काम करता है। जो वचन आपके मुख से निकलता है वो काम करता है। Hallelujah, praise the Lord. इसलिए वचन क्या कहता है, पढ़िए बेटा। क्योंकि यद्यपि हम शरीर में चलते फिरते हैं तो भी शरीर के अनुसार नहीं लड़ते। क्यों नहीं लड़ते शरीर के अनुसार? क्योंकि हमारे युद्ध के हथियार शारीरिक नहीं हैं। आपके युद्ध के हथियार कौन से हैं? ईश्वरीय सामर्थ्य से भरपूर है। पढ़िए बेटा चौथा।
क्योंकि हमारी लड़ाई के हथियार शारीरिक नहीं, पर गढ़ों को ढा देने के लिए परमेश्वर के द्वारा सामर्थी है।
हाँ, हमारे पास जो हथियार है मेरे भाई, प्रेज the Lord, गढ़ों को ढाने के लिए। वचन क्या कहता है? क्योंकि हमारी लड़ाई के हथियार शारीरिक नहीं पर गढ़ों को ढाने के लिए। किसके गढ़ों को? शैतान के गढ़ों को। शैतान को तबाह करने के लिए नहीं, शैतान के गढ़ों को ढाने के लिए।
परमेश्वर द्वारा सामर्थी हैं हमारे पास जो हथियार हैं। इसलिए अंगीकार करिए उन हथियारों का रोज। आपके पास हथियार हैं और आपके पास वो हथियार हैं जो शैतान के गढ़ों को ध्वस्त कर देते हैं। Praise the Lord. इसलिए वो हथियारों का, देखिए शैतान आपको यूज करने नहीं देता, क्योंकि वो जानता है वो जो हथियार आपके पास है उससे खात्मा मेरा होने वाला है। इसलिए वो आपको आजमाइश में डालता है, इसलिए वो आपको चिंता में डालता है, इसलिए वो आपको डर में डालता है, इसलिए आपको डर में डालता है, इसलिए आपसे आपको कहता तेरा क्या होगा, बेटी की शादी नहीं हो रही क्या होगा, शादी हो गई बच्चा नहीं हो रहा क्या होगा, बीमार है ठीक नहीं होगी क्या होगा। Praise the Lord. हम क्या होगा के सवाल को अपने मन में दोहराते हैं और उस परमेश्वर की आशीषों को भूल जाते हैं, भूल जाते हैं। हमारे पास अधिकार है, हम कोई भी काम जो भी शैतान का है उसको हम निकाल सकते हैं, हटा सकते हैं, हटा सकते हैं, क्योंकि हमारे पास जो हथियार है वो शैतान के गढ़ों को ढाने के लिए है। पांचवा,
इसलिए हम कल्पनाओं का और हर एक ऊँची बात का जो परमेश्वर की पहचान के विरुद्ध में उठती है खंडन करते हैं।
हाँ, Praise the Lord. इसीलिए हम कल्पनाओं का, कहां से आती है कल्पनाएँ? शैतान की ओर से। ओछी बातें कहां से आती हैं? शैतान की ओर से। कौन सी ओछी बातें? अरे नहीं नहीं, अभी तो ठीक नहीं होगा, अब तो डॉक्टर ने भी रिपोर्ट दे दी है, अभी तो आप गए, पति छोड़ गया है, नहीं नहीं अभी वापस नहीं आएगा। शैतान किसी के द्वारा कहलाएगा आपको, आपके मन में शैतान डालेगा, नहीं नहीं अभी तेरा बिजनेस गया, अभी कुछ नहीं होगा, अंदर जी अंदर जी, अभी कुछ नहीं होगा। Praise the Lord. ये जो कल्पनाएँ हैं, ये जो ओछी बातें हैं, ये शैतान आपके मन में डाल रहा है। इसलिए जब भी ये बातें आपके मन में आए, जब भी ऐसा आए कि नहीं तेरा कुछ नहीं होगा, तेरा पति ठीक नहीं होगा, तेरे पति, तेरा पति नशा पीना बंद नहीं करेगा, तेरी हालत ठीक नहीं होगी, तेरे कर्ज माफ नहीं होंगे, उसी समय उस विचार को खंडन करिए कि नहीं हट, मैं इस विचार को यीशु मसीह का गुलाम बनाता हूं, हट। शैतान अगर कहता है, अगर, अगर आपके मन में विचार आता है कि नहीं आपका अच्छा नहीं होगा, उसको बोलो मेरा यीशु मेरे लिए मरा है, मेरा अच्छा होगा। शैतान आपसे अंगीकार करवाना चाहता है। जब आपको कल्पना है, जब आपको ऐसी बात बोलता है कि आपका ठीक नहीं होगा, आपका अच्छा नहीं होगा, आपका बच्चा सुधरेगा नहीं, और जब आप विश्वास करते हैं, आप कहते हैं हाँ मेरा बच्चा अब नहीं सुधरेगा, अब मेरा पति नहीं सुधरेगा। आमीन। क्या किया आपने? अंगीकार किया।
परमेश्वर नहीं चाहता है। आपने किसको मान दिया? शैतान को। आपने शैतान की बात करके नहीं नहीं अब मेरी बीमारी ठीक नहीं होगी। आपने क्या किया? आपने उस विश्वास को तोड़ा जो परमेश्वर में है। कहां लिखा है Bible में? कहीं लिखा हुआ है कि परमेश्वर कोई बीमारी ठीक नहीं कर सकता है, कोई भी आपकी परिस्थिति से आपको निकाल नहीं सकता है? कहीं लिखा है Bible में? Praise the Lord. आपके विश्वास को शैतान कमजोर करता कि नहीं, अब मेरा अच्छा नहीं होगा, और आपके मुंह से अंगीकार करवाता है, अब मेरी हालत सुधरेगी नहीं। अब कैसे सुधरेगी? अब तो 20 लाख का हम पर कर्ज हो गया है, अभी तो 30 लाख का कर्ज हो गया है, अब कैसे हमारी हालत सुधरेगी? अब तो हमारी हालत, हमारे बच्चों की हालत बिगड़ती जाएगी। आप अंगीकार करते हैं, और जब आप अंगीकार करते हैं, शैतान आप पर हावी होता है और परमेश्वर आपसे दूर हो जाता है। चाहे कुछ भी हो, चाहे आपका परेशानियों का पहाड़ कितना भी बड़ा हो, लेकिन मेरा यीशु इन सबसे ऊंचा है। मेरा यीशु इन सबसे ऊंचा है। इसलिए विश्वास करिए मेरे भाई, कोई भी परेशानी आपको कुछ नहीं कर सकती। कोई भी दुनिया इधर की इधर हो जाए, Bible क्या कहती है? आकाश और पृथ्वी टल जाएंगे, लेकिन मेरे मुख से निकला हुआ वचन कभी नहीं टलेगा। अपना विश्वास मत खोइए। हम सब ने जब उद्धार पाया, हमें एक वरदान मिला। हर आदमी, हर भाई के पास एक वरदान है, और वो वरदान है विश्वास का। वो वरदान है विश्वास का जो परमेश्वर ने आपको उद्धार देते समय दे दिया था। उस विश्वास को मत खोइए, उस वरदान को अपना यूज करिए, उस वरदान को यूज करिए। जब भी कोई मुसीबत आए, जब भी कोई प्रॉब्लम आए, अपने विश्वास को लेकर आइए, चट्टान की तरह मजबूत करिए। मेरा यीशु मेरे साथ है, मुझे कभी कोई कमी घटी नहीं होगी। भजन संहिता 23 का पहला दूसरा, भजन संहिता 23, मुझे कभी कोई कमी घटी नहीं होगी। अरे आप कहीं से भी जाएं, पढ़ बेटा,
यहोवा मेरा चरवाहा है, मुझे कुछ घटी न होगी।
हाँ, आमीन।
वह
यहोवा मेरा चरवाहा है, मुझे कोई किसी भी बात की घटी नहीं होगी। प्रेज़ the Lord. विश्वास करते हैं? विश्वास करते हैं?
यस, हालेलुया,
हालेलुया। मेरे संग बोलेंगे एक ही आवाज में, यहोवा मेरा, जोर से बोलिए, यहोवा मेरा चरवाहा है, मुझे किसी भी बात की कमी घटी नहीं होगी।
यस। यहोवा मेरा, यहोवा मेरा चरवाहा है, मुझे किसी भी बात की कमी घटी नहीं होगी।
आमीन।
आमीन।
जब आप मेरे भाई अपने घर में, जब आपकी मुसीबतों के सामने आप अंगीकार करेंगे ना, तो शैतान को तमाचा मारेंगे आप, और शैतान जो है ना मुंह के बल गिरेगा, वो खड़ा नहीं हो पाएगा आपके सामने, क्योंकि वो जान जाएगा आपका चरवाहा आपका पिता है और आपको कोई कमी घटी कभी नहीं होगी।
आमीन।
कोई भी मुसीबत आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकती है मेरी बहन, कुछ नहीं बिगाड़ सकती है कोई भी मुसीबत। मेरा चरवाहा मुझे वो हरी हरी चराइयों में बैठाता है, वो मुझे सुखदाई झरने के झर के पास लेके जाता है। Praise the Lord. तीसरा पढ़िए, तीसरा।
वह मेरे जी में जी ले आता है, धर्म के मार्गों में वह अपने नाम के निमित्त मेरी अगुवाई करता है।
हाँ, हालेलुया। चाहे मैं अंधकार के द्वार से गुजरूं, कौन सा है? पांचवा छठा है।
चाहे मैं घोर अंधकार से भरी हुई तराई में होकर चलूं, तो भी हानि से न डरूंगा, क्योंकि तू मेरे साथ रस- रहता है।
हाँ, प्रेज the Lord, आमीन। चाहे मैं अंधकार की तराई से होकर गुजरूं, चाहे इधर खाई हो, इधर कुआं हो, इधर दुश्मन हो, इधर दुश्मन हो, इधर बीमारी हो, इधर कर्ज वाले हो, फिर भी मैं घटी से नहीं घटूंगा, क्योंकि परमेश्वर मेरा चरवाहा है।
Yes.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
आप नहीं जानते आप कौन है, आप नहीं जानते कि परमेश्वर की दृष्टि में आप कौन है मेरे भाई। लेकिन शैतान चाहता है कि आप ना जाने। शैतान आपके विश्वास को कमजोर करता है और आप कमजोर हो जाते हैं। Praise the Lord. नहीं, यहोवा चाहे निश्चय में, निश्चय मैं अंधकार की, हाँ कौन,
निश्चय भलाई और करुणा जीवन भर मेरे साथ साथ बनी रहेगी।
हाँ, आमीन। क्या कहता है दाऊद?
और
कोई बोल सकता है? कौन बोल सकता है जो परमेश्वर को जानता है? आप डरते हैं कि अभी तक तो ठीक है, पता नहीं कल रोटी मिलेगी नहीं मिलेगी। आपके मन में डर है, खौफ है। वचन क्या कहता है? निश्चय भलाई और करुणा सदा मेरे साथ बनी रहेगी। आमीन। भलाई, उसकी भलाई, अपने दोस्त की भलाई नहीं, रिश्तेदार की भलाई नहीं, उसकी भलाई मेरे साथ सदा बनी रहेगी।
आमीन।
आमीन। अंगीकार करना है हमको। जब आप अंगीकार करेंगे, जब आप बोलेंगे कि मेरे पास वरदान है, मेरे पास वो आशीष है, जब आप अंगीकार करेंगे मेरी बहन मेरे भाई, शैतान को तमाचा मारेंगे आप और वो मुंह के बल गिरेगा, आपके सामने खड़ा नहीं हो सकता है, क्योंकि उसके पास कोई शक्ति नहीं है। निश्चय भलाई और करुणा जीवन भर मेरे साथ रहनी रहेगी और मैं यहोवा के धाम में सर्वदा वास करूंगा। हालेलुया। क्योंकि उसी का वास है, उसी का धाम ही हमें जीवन देता है और कोई नाम नहीं इस धरती पर मेरे भाई। Praise the Lord. लेकिन वो आपको आपके मुंह से गलत चीज निकलवाता है। याकूब जो कि परमेश्वर का चुना हुआ था, हालेलुया, आप जानते हैं याकूब अपनी पत्नी राहेल से बहुत प्यार करता था, करता था प्यार, हाँ के ना, पढ़ा आपने, आमीन। लेकिन याकूब के ही श्राप देने से राहेल मर गई। पता है आपको? शैतान ने गेम खेला। इकतीस पत्ती इकतीस बत्तीस, याकूब अपने मामा लाबान के पास था। तकरीबन बीस साल उसने काम किया। उसकी बीवी का नाम लिया था और राहेल था। उसका मामा उसको जाने नहीं दे रहा था। वो किस तरीके से अपने बच्चों को, अपनी अपनी बकरियों को, अपने मेमनों को, अपने ऊँटों को लेकर वहां से निकला। जब लाबान को पता लगा कि साहब मेरा जो भांजा था, जो मेरा सारा बिजनेस संभालता था, चला गया, मेरे हाथों से तो भाई एक आदमी चला गया जो बिना पैसे का गुलाम था। Praise the Lord. उसने उसका पीछा किया, लेकिन हुआ क्या कि राहेल ने अपने घर से गृह देवताओं की मूर्ति चुरा ली। गृह देवताओं की मूर्ति, गृह देवताओं की मूर्ति क्यों चुरा ली? क्योंकि उस समय जिसके पास गृह देवता होते थे, अपने घर के गृह देवता होते थे, वो उस घर का उत्तराधिकारी होता था। ये वसीयत थी, ये लिखा हुआ था, मतलब मैं आपके घर का हूं, मेरा घर आपका है, अगर मेरे पास आपके गृह देवता हैं। Praise the Lord. उस पहचान थी ये कि अगर आप मेरे घर के हैं, अगर आपके पास आप ही कहते हैं कि ये जो चीज़ है, ये जो आपका खानदान है, ये जो आपका वसीयत है, ये जो आपका पूरी जायदाद है, इसका वारिस मैं हूं, तो आपके पास उस घर का वो होना चाहिए, उस कुल का गृह गृह देवता होना चाहिए। इसलिए जो राहेल थी वो जब अपने घर से निकली तो गृह देवता को लेकर आ गई। हालेलुया। अब लाबान ने उसका पीछा किया, लाबान ने पीछा किया अपने साले का, अपने, अपने उसका दामाद का, और उसने पकड़ लिया उसने।
और उसने क्या इल्जाम लगाया कि तुम चोरी करके भागे हो। कहता मैं चोरी करके भागा हूं, मैंने 20 साल तेरी सेवा की है, मैंने क्या चोरी की है? नहीं, तूने चोरी की है, मेरे घर से गृह देवता नहीं है। कहते गृह देवता मैंने लिए, मैंने कब तेरे गृह देवता लिए? मैंने नहीं लिए, तलाशी ले, तलाशी ले। अब देखिए उसमें क्या किया उसने, उसने बुद्धि से काम नहीं किया, उससे नहीं पता था, उसने अपने मुंह से खोला। बत्तीसवां क्या कहता है देखिए, बत्तीसवां,
जिस किसी के पास तू अपने देवताओं को पाए वह जीवित न बचेगा।
आमीन। उसको नहीं पता कि मैं अपनी बीवी को श्राप दे रहा हूं, उसको नहीं पता कि राहेल के पास गृह देवता है, वो अनजाने में अपनी बीवी को श्राप दे रहा था। हम भी ऐसा ही करते हैं, हम अनजाने में अपने पति को कोसते हैं, अपने बच्चों को कोसते हैं। हमारा बच्चा मस्ती करता है, हम कहते हैं अरे अरे ये पैदा होते ही मर जाता तो अच्छा था, इसको मैंने पैदा क्यों किया, आज ये परेशान कर रहा है मुझे। नहीं, यही तो शैतान चाहता है कि आप अपने मुंह से अपने बच्चों के लिए निकालें और वो उसको पकड़े। हम यही करते हैं गलती में, उत्तेजना में, गुस्से में आते हैं, अपने पति के लिए, अपनी पत्नी के लिए, अपनी बीवी के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने पाता, अपने पिता के लिए, अपनी मां के लिए गुस्से में आते हैं, हम कुछ ना कुछ बोलते हैं और शैतान हमारे मुंह से वो चीज निकलवाता है। याकूब को नहीं पता था कि उसकी बीवी राहेल ने गृह देवता चुराए हैं, लेकिन उसने क्या कहा? मेरे पास जो कुछ तेरे, मेरे पास तेरा जो कुछ भी निकले सो भाई बंधुओं के सामने पहचान ले ले। जिस किसी के पास तू अपने देवताओं को पाए सो जीवित ना बचेगा। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। 35 देखिए, 35 देखिए, इसी का 35वां। जब सकेत में वो लोग गए, शकेम में गए, शकेम में गए, वहां पर रहे, वहां दीना के संग बलात्कार हुआ, वगैरह वगैरह वगैरह, बहुत कुछ हुआ। उसके बाद जब परमेश्वर ने कहा वहां से निकलो, देखो क्या हुआ। 35, उत्पत्ति 35 का 16।
फिर उन्होंने बेतेल से कूच किया और, और एप्राता थोड़ी ही दूर रह गया था कि राहेल को बच्चा जनने की बड़ी पीड़ा उठने लगी।
हाँ। हाँ, आमीन,
जब उसको बड़ी बड़ी पीड़ा उठती थी तब धाय ने उससे कहा, मत डर, अब की भी तेरे बेटा ही होगा।
हाँ, हाँ, हाँ। धाय जो दासी थी, जो बच्चा करने में मदद करती थी, हालेलुया, उसने कहा कि अब भी तेरा बेटा होगा तो चिंता मत कर। आगे,
तब ऐसा हुआ कि वह मर गई।
हाँ, आमीन। देखा हुआ, अचानक श्राप आपको अचानक मारता है।
कभी होता है ना आपके घरों में, आप कल तक तो ठीक था, अचानक क्या हो गया? अरे मेरे पति अचानक ही, कल तक ठीक थे, अचानक चले गए, अचानक हो गया मेरे घर में, अचानक मेरे घर में संकट आ गया। अचानक जो चीजें होती है ना वो श्राप है। आपका पति, आपका भाई, आपका बहन बीमार पड़ा हुआ है, प्रेज़ the Lord, बीमार है वो और उठ नहीं पा रहा है, लेकिन अचानक आपका जो बच्चा है, कल कल तक वो खेल रहा था, कूद रहा था, उसमें कोई बीमारी नहीं थी, कोई बीमारी नहीं थी, राहेल में कोई बीमारी नहीं थी, दाई उसके साथ थी। बच्चा पैदा करने के लिए जो दाई थी, जो दासी थी, उसके पास थी, यानी कि डॉक्टर उसके साथ था। उस समय दाई एक डॉक्टर हुआ करती थी, डॉक्टर से भी अच्छी, वो उसके पास थी, पैसा उनके पास था, सब कुछ उसके पास था, और राहेल मर गई। क्यों? क्योंकि याकूब के मुंह से श्राप निकला था। इसलिए हमें बहुत सोच समझकर अपनी जबान का इस्तेमाल करना है, बहुत सोच समझकर, बहुत सोच समझकर। किसी को भी हमें श्राप देने से पहले, किसी की निंदा करने से पहले हमें सोचना है हम क्या कर रहे हैं, क्योंकि आप नहीं जानते आपकी जीभ में मृत्यु और जीवन दोनों हैं। इसलिए हो सकता है अपने पति से परेशान हो, हो सकता है अपनी पत्नी से परेशान हो, हो सकता है अपने बच्चों से परेशान हो, लेकिन सोच समझकर अपने मुंह से अल्फाजों को निकालिए। आप अपने लिए भी जो अल्फाज यूज करते हैं उसको भी ध्यान से सोचिए। आप मसीह हैं, जब भी कोई आपसे पूछे कैसे हैं, मैं बहुत आशीषित हूं। हमेशा कहिए मैं बहुत आशीषित हूं। ये नहीं अरे चल रहा है यार, पता नहीं धंधा क्या होगा, कब रोटी के तो लाले पड़े हुए हैं, धंधा खत्म हो चुका है। शैतान आपसे अंगीकार करवा रहा है। आपका सृष्टिकर्ता, आपका रचयिता, आपको देने वाला, आपका प्रोवाइडर परमेश्वर जिंदा है। हालेलुया। इसे जब भी कोई आपसे पूछे, फोन पे पूछे कैसे हैं आप, I am blessed, मैं बहुत आशीषित हूं, प्रभु की बहुत कृपा है मुझ पर। कभी मत कहिए कि मेरा नुकसान हो रहा है, मेरे बुरे, बहुत बुरे दिन चल रहे हैं। ना, काहे के बुरे दिन? मेरे भाई, आपको यीशु मिल गया है, इससे अच्छी सौगात और कोई नहीं हो सकती।
मुझे यीशु मिल गया है, मुझे स्वर्ग का अधिकारी बना दिया है। इससे बड़ी कीमत, इससे बड़ा खजाना कोई नहीं हो सकता है। Praise the Lord. इफिसियों दो पांच और छह। अगर मुझे कुछ भी ना मिले तब भी चलेगा, मेरा धंधा खत्म हो जाए तब भी चलेगा, क्योंकि मेरा यीशु मेरे साथ है। Praise the Lord. इसलिए अपने मुंह से गलत अंगीकार मत करिए कि मेरा अच्छा नहीं होगा, मेरा अच्छा होगा, मेरे बच्चे का अच्छा होगा, मुझे मेरी जायदाद मिलेगी। बोलिए आप, आप अपने मुंह से कभी गलत मत निकालिए, मिलती है कि नहीं। नो, अंगीकार करिए, होगा, होगा। परमेश्वर ने आपको दिया है, होगा। जब आप कहेंगे कि नहीं होगा, शैतान काम करेगा, क्योंकि आपने तो अंगीकार कर ही लिया है। Praise the Lord. आप तो खुद, आप तो खुद मान रहे हैं कि मेरा अच्छा नहीं होगा, आप तो खुद कह रहे हैं। परमेश्वर कहेगा अरे भाई नहीं, तेरा अच्छा होगा। शैतान कहेगा परमेश्वर वो तो खुद कह रहा है आपका बच्चा कि मेरा अच्छा नहीं होगा। हालेलुया। अय्यूब का सब कुछ छीन लिया परमेश्वर ने, सब कुछ छीन लिया, लेकिन अय्यूब ने निंदा नहीं की। हालेलुया। और क्या हुआ अंत में? परमेश्वर ने उसे डबल पोर्शन में आशीष दी, डबल पोर्शन में। हमें अपने मुंह से सही अंगी, क्योंकि आप, आप नहीं जानते कि परमेश्वर की क्या योजना है, आप नहीं जानते कि परमेश्वर की क्या योजना है। परमेश्वर ने आपको कहां रखा है? इफिसियों दो पांच और छह। हाँ
जब हम अपराधों के कारण मरे हुए थे तो हमें मसीह के साथ जिलाया
हाँ, तब हमें मसीह के साथ जिलाया। जैसे मसीह जिलाया गया वैसे मैं जिलाया गया। मुझे आत्मिक सामर्थ्य दिया गया, मुझे अलौकिक शक्ति दी गई, मुझे पूरी, मुझे परमेश्वर ने अपना पुत्र बनाया। जैसे मसीह जिलाया वैसे मुझे जिलाया। आगे,
और मसीह यीशु में उसके साथ उठाया
हाँ हाँ, और मसीह यीशु में उसके साथ उठाया।
और स्वर्गीय स्थानों में उसके साथ बैठाया।
आमीन।
आमीन।
Hello, praise the Lord.
Praise the Lord.
कहां बिठाया?
स्वर्गीय स्थानों में।
हालेलुया। ये दो कुर्सियां लो। Praise the Lord. इधर लाइए, एक कुर्सी और लाइए। Praise the Lord. आइए भैया, इधर बैठिए, इधर बैठिए, जल्दी बैठिए, जल्दी। आप वहीं खड़े रहिए। Praise the Lord. ये कॉपी हटाइए, कॉपी हटाइए। हालेलुया। वचन दोबारा से पढ़ो।
पाँच से।
और मसीह में उसके साथ उठाया, जैसे मसीह को उठाया वैसे मुझे भी उठाया। हालेलुया।
हालेलुया।
और स्वर्गीय स्थानों में उसके साथ बिठाया। किसके साथ बिठाया? यीशु मसीह इस समय कहां पर है? कहां बैठा हुआ है? परमेश्वर के दाहिनी ओर बैठा है। जहां यीशु मसीह को बिठाया वहां पर उसने मुझे भी बिठाया। Praise the Lord. आपको वह बिठा चुका है, यीशु मसीह के साथ वो आपको बिठा चुका है स्वर्ग में। अपने मुंह से अगर आप गलत अंगीकार करेंगे हट जाएंगे आप। अपने मुंह से जरा सा अंगीकार करेंगे गलत, प्रभु की निंदा करेंगे, दोष लगाएंगे, अपना स्थान खो बैठेंगे। जिस तरीके से यीशु मसीह को जलाया हमें जलाया, जिस तरीके से उठाकर यीशु मसीह को बिठाया हमें बिठाया, उसके साथ हमें बिठा दिया परमेश्वर ने। Praise the Lord, hallelujah. इतना प्रेम करता है परमेश्वर आपसे। बैठी हुई है, धन्यवाद। आमीन। इसमें आपकी, आपका क्या दर्जा है आपको पता है? पहला पतरस, अ, पहला यूहन्ना चार का सत्रह, पहला यूहन्ना चार का सत्रह, इसको याद रखिएगा। परमेश्वर ने यीशु मसीह के साथ आपको जिलाया, यीशु मसीह के साथ आपको उठाया और यीशु मसीह के साथ आपको बिठाया। और पहला यूहन्ना चार का सत्रह क्या कहता है, सुनिए।
इसी से प्रेम हमें सिद्ध हुआ कि हमें न्याय के दिन हियाव हो, क्योंकि जैसा वह है वैसे ही संसार में हम भी हैं।
हाँ। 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 आमीन।
आमीन।
जैसा वो है, कौन है?
यीशु मसीह, यीशु मसीह
कौन है वो? कहां पर है
स्वर्ग में।
वो? वहां पर किस सामर्थ के साथ है? उसके पास सामर्थ है, उसके पास अधिकार है, उसके पास शक्ति है।
यस।
Praise the Lord. क्या कहता है वचन? जैसा वो स्वर्ग में है वैसा हम धरती पर हैं। वही सामर्थ लेकर, वही शक्ति, वही सामर्थ, वही अधिकार जो यीशु मसीह के पास स्वर्ग में है, वही धरती पर मेरे पास है। फिर भी हम कहते हैं कि नहीं मेरा भला नहीं होगा, नहीं क्या हो रहा है मेरा। फिर भी हमारे चेहरे पर मायूसी होती है, मायूसी होती है। जरा सा धंधा ठीक नहीं हुआ, मायूस हो जाते हैं। अरे आप जानिए आप कौन है। आप अपने दुखों को, अपने संकटों को अधिकार से मुंह से बोल सकते हैं। संकट, ऐ मुसीबत, ऐ बीमारी, निकल यहां से मेरे जीवन से। आपके पास वो अधिकार है। आप जानते नहीं आप कौन है, आप रो रहे हैं। Praise the Lord. अब सोचिए, परमेश्वर ने आपको आशीष दिया है, परमेश्वर ने आपको अधिकार दिया है, परमेश्वर ने आपको यीशु मसीह के साथ बैठा दिया है, और फिर भी धरती पर आप कह रहे हैं कि नहीं मेरा क्या होगा। अच्छा लगेगा परमेश्वर को? वो कुछ और देगा आपको? तो चुनी हुई है बेटी, अपने मुंह से हमें गलत शब्द निकालना ही नहीं है। मैं यीशु की बच्ची हूं, मैं यीशु का बच्चा हूं, मेरा अच्छा ही होगा। धन्यवाद दीजिए उसको रोज रोज कहिए धन्यवाद परमेश्वर, तू हमारा मसीह है, धन्यवाद तूने आशीष दिया, धन्यवाद आज तूने आधी रोटी दी, धन्यवाद। उस धन्यवाद को कहिए, सच कह रहा हूं, आप नहीं जानते परमेश्वर कितना प्यारा है, कितना प्यारा है, आप सोच नहीं सकते। आपकी छोटी सी छोटी इच्छा को वो आपको पूरा करता है। कल मैं शोलापुर से निकला और जब बाहर जाते हैं तो पासवान खातिरदारी करते हैं। कल शाम को पाँच बजे हमने खाना खाया, चिकन वगैरह। फिर रात को हमें वहाँ से निकलना था तो हमने साढ़े नौ बजे फिर खाया बिरयानी वगैरह। तो जैसे ही खाकर हम लोग आए तो रास्ते में इमीडिएट हमको ट्रेन पकड़नी थी। तो वाइफ के मन में आया कि नहीं अनिल प्लीज़, पता नहीं मुझे क्या हो रहा है, खाना यहीं पर है, वो छोटी सी एक आइसक्रीम मिल जाएगी या कुछ मीठा मिल जाएगा तो अच्छा रहेगा। तो मैंने कहा चल लक्ष्मी जल्दी चलते हैं, गाड़ी में छोड़ रहे हैं, ट्रेन निकल जाएगी और कहीं भी नहीं। हमने देखा आसपास कहीं भी आइसक्रीम वगैरह नहीं थी, कोई दुकान ही नहीं खुली थी, क्योंकि दस बजे बंद हो जाती दुकानें। इसके मन में था कि आइसक्रीम खाने का मन है। मैंने कोई बात नहीं, प्रार्थना करेंगे। हमारी एक सीट आरएसी थी, एक चार नंबर और इकतालीस नंबर, दो सीट्स। अब हम ये उधार उधेड़ बोलते तो हमारी एक सीट इकतालीस के पास हो जाए ताकि दोनों मियाँ बीवी एक साथ आए। लेकिन इतनी भीड़ थी डब्बे में कि उस उधेड़ बन में कि आप यहाँ बैठेंगे, आप यहाँ बैठेंगे सर, आप यहाँ नहीं, नहीं, नहीं आप। और फिर हमको अल्टीमेटली परमेश्वर ने आशीष दिया, हमको सीट मिल गई। जैसी सीट पे बैठा हम तो सामने वाली सीट पे देखा तो आइसक्रीम पड़ी हुई है। Praise the Lord.
आइसक्रीम लेकर आए हो भाई सामने वाले। अरे मैंने कहा ये आइसक्रीम कहां से मिली? कहता जब आप सीट की जुगाड़ कर रहे थे वो आकर चला गया। अरे यार मैंने कहा मुझे भी चाहिए थी। मैंने कहा मैं यहाँ कहीं पास में मिलेगी तो लेकर आओ। कहते नहीं नहीं ब्रदर आपको कहीं जाने की जरूरत, हमने एक्स्ट्रा लिए। अरे तो मैंने कहा आप, आप पैसे लीजिए। नहीं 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 पैसे नहीं, हम एक्स्ट्रा लेकर आए हैं, पता नहीं हमारे मन में क्या हुआ, हमने एक्स्ट्रा ले ली। बताइए वो चार आदमी छह लेकर आ गए ice cream. Praise the Lord. और वो दो आइसक्रीम हमें दी। ये है परमेश्वर। आप परमेश्वर की सेवा करिए, वो आपको जंगल में खिलाएगा। ईमानदारी से उसकी सेवा करिए। इतने चमत्कार मेरे जीवन में हुए हैं, मैं आपको बता नहीं सकता। विश्वास करिए, कोई आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। बस अपनी आपकी चाल खड़ी होनी चाहिए, आपकी चाल टेढ़ी ना हो, आप गलत तरीके से ना चलें। आप प्रभु के वचन पे चलिए, आपके घर में बैठे बैठे आशीषों की बारिश होगी। घर में बैठे बैठे आशीषों की बारिश होगी, क्योंकि आप नहीं जानते जैसा वो इस समय यीशु स्वर्ग में है वैसे ही हम धरती पर हैं। Praise the Lord. शैतान बड़ी आसानी से, उसका काम क्या है कि वो आपका आशीष छीन कर आपकी आत्मा को नष्ट कर दिए। आप सोचिए, यहूदा इस्करियोती जिसको यीशु ने चुना, जो बारह चेलों में था, जो स्वर्ग का अधिकारी था, जिसको एक सिंहासन मिलने वाला था, प्रेज द लॉर्ड, जिसके संग यीशु चलता था, सबसे बढ़िया गुरु, सबसे बड़ा पास्टर, ज्ञानी, महाज्ञानी, यीशु उसके संग चलता था। चंद सिक्कों के लिए उसने अपने आप को बेच दिया। चंद सिक्कों के लिए, सोचिए, चंद सिक्कों के लिए वो यीशु का गवाह बन गया। गवाही दी उसने विरुद्ध। हालेलुया। क्या पाया उसने? जिस सोने चांदी के लिए आप तड़पते हैं ना, वो सोना चांदी आपका कभी भी खत्म हो सकता है, लेकिन यीशु का सामर्थ, उसकी दया कभी खत्म नहीं होगी।
क्या हुआ यहूदा इस्करियोती को? और शैतान बड़ी आसानी से ले गया। शैतान आपको बड़ी आसानी से लेके जाता है नरक की तरफ, और आप खुशी खुशी चले जाते हैं, खुशी खुशी। आप नहीं जानते हैं। आप सोचिए कि मैं काम क्यों कर रही हूं, मैं परमेश्वर की निंदा क्यों कर रही हूं, क्या वो मुझे दे नहीं सकता है? क्यों मेरे मन में विचार आया परमेश्वर के विरुद्ध? क्यों मेरे मन में ऐसा आ रहा है? Bible कह रही है दूसरा कुरिन्थियन दस का चौथा कि मेरे जो कल्पनाएं मेरे अंदर आती हैं, उन कल्पनाओं को, जो ओछी कल्पनाएं शैतान मेरे अंदर डालता है, उन ओछी कल्पनाओं को मैं यीशु मसीह का दास बना देता हूं। आपको दास बनाना है। आएंगी कल्पनाएं, शैतान लाएगा, गलत कल्पनाएं आएंगी, गलत सोच आएगी, पति के लिए गलत सोच आएगी, आपके लिए गलत सोच आएगी, मेरा कुछ नहीं हो सकता, हट शैतान निकल यहां से, मैं यीशु मसीह की चुनी हुई बच्ची हूं। तू वंदना यीशु की नजर से अपने आप को नहीं देख रही मेरी बच्ची, तू नहीं जानती जब तू स्वर्ग जाएगी ना तो तू गर्व करेगी, गर्व करेगी। ये जो दुख है इनकी कोई वैल्यू नहीं है, कोई वैल्यू नहीं है। उस परमेश्वर के मुकुट के सामने इन दुखों की कोई वैल्यू नहीं है। वो मुकुट परमेश्वर ने हमारे लिए तैयार रखा है, वो कोई वैल्यू नहीं है। इसलिए कहता है परमेश्वर उस अधिकार के साथ चलो, उस अधिकार को हमेशा जो तुम्हारे पास है, जो तुम्हारी जबान पर है। इसलिए हमेशा अपने लिए गलत शब्द यूज मत करो। अपने आप को कहो मैं आशीषित हूं, मैं प्रभु का चुना हुआ बच्चा हूं, मुझे परमेश्वर ने चुना है, मैं स्वर्ग का अधिकारी हूं, मैं यीशु मसीह का पुत्र हूं। अंगीकार करो मैं उसकी पुत्री हूं। देखिए आप जब अंगीकार करेंगे ना, एक अलग सी शक्ति आपके अंदर आएगी। आपका जो अकेलापन होगा, आपकी जो तन्हाई होगी, <clears throat> आपकी जो कमियां होंगी, आपका जो डर होगा, वो निकल जाएगा। बोल के देखिए, मेरा पति, मेरा पिता मेरा चरवाहा है, मुझे कुछ कमी घटी नहीं होगी। आप देखिए, सुबह बोल के देखिए, आपके पूरे दिन आपको शक्ति का एहसास होगा। कोई कमी घटी, कोई भी किसी भी तरह की कोई कमी घटी नहीं होगी। और अपने पति के लिए प्रार्थना करिए, अपने बच्चों के लिए प्रार्थना करिए, कोशिश करिए अपने पति को कर, चर्च में लाएं, ताकि वो जब वचन सुनेंगे तो और शक्तिशाली हो जाएंगे। आपके बच्चे जब वचनों में रहेंगे और शक्तिशाली।
कुछ भी हो, कलीसिया मत छोड़िए। संडे का दिन बहुत जरूरी है। पता नहीं परमेश्वर किस वचन के द्वारा आपके जीवन को बदलना चाहता है, आप नहीं जानते, क्योंकि उसके आने तक हमें उसका बना रहना है। हालेलुया। तब हम उस आशीष को भोग पाएंगे, समझ पाएंगे। हालेलुया।